हेलो बच्चों, देखो बच्चों, बेसिक मैथ के मैंने दो तीन लेक्चर अभी पिछली क्लास में लिया था, ठीक है। तो आज भी हम लोग बेसिक मैथ का तीसरा लेक्चर लेंगे और इसमें जो हम लोग सीखेंगे वो क्या होता है, लॉग, ठीक है। अभी देखो मैं ज़्यादा डिटेल्स में तुम्हें नहीं सिखा रहा हूँ, ठीक है। अभी छोटे छोटे लेक्चर से ओवरव्यू ले रहे हैं कि होता क्या है। लॉग बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ये जैसे मैंने पिछली क्लास में तुम लोग को इनइक्वालिटीज बताई थी, वैसे ही क्या बता रहा हूं मैं तुम्हें, लॉग, ठीक है। अब देखो लॉग भी एज सच भी Question आता है, डायरेक्टली भी मेंस में आता है, एडवांस के Paper में भी आता ही है, ठीक है। लेकिन मैथ के अधिकतर चैप्टर में, ठीक है, मैथ के अधिकतर चैप्टर में किसका यूज होता है बेटा, लॉग का यूज होता है, ठीक है। मतलब मन हो ना हो ये तुम्हें दिख जाता है, ठीक है। मतलब ये कह सकते हो कि बिन बुलाए मेहमान है जो कभी भी पहुंचेंगे, किसी भी चैप्टर में कहीं पे भी तुम्हें क्या दिख जाता है, इस वर्ड का यूज लॉग। अब देखो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि आखिर ये होता क्या है, ये दुनिया में आया क्यों था, ठीक है। फिर मैं तुम्हें यह भी बता दूंगा कि इसमें गलतियां क्या है, ठीक है, जिसके चक्कर में लॉग को ज्यादा यूज नहीं किया जाता है, पर मैथ है तो लगवा लेते हैं वो लोग। देखो बेटा, जैसे हम लोग कैलकुलेशन करते हैं नॉर्मली, हम लोगों ने कैलकुलेशन किया, ठीक है। अब हमें इतना पता है इसकी पावर अगर वन होगी तो ये पता ही है, ठीक है। मान लो वन के अलावा हम लोगों ने क्या ले लिया, इसकी पावर टू, तुम्हें पता ही है कि कैलकुलेशन कर लोगे, ठीक है, अभी तक कर सकते हो, ठीक है, वैलिड है। मान लो मैंने बोला तीन, तो भी बोलोगे सर चलिए थोड़ा टाइम लगेगा पर हम कर लेंगे। लेकिन अगर मैंने बोल दिया कि बेटा ये सॉल्व करो, तो क्या बोलोगे तुम लोग, सर रहने दो, ये हमारी बस की बात नहीं है, ठीक है। तो देखो ऐसी चीजें जहां पे कैलकुलेशन हमारे बस में नहीं रहता है, ठीक है। हमारे बस का मतलब ऐसी ऐसी चीजें आ जाए जैसे हम लोगों को पता ही नहीं चलता है। अब जैसे मान लो ये आ जाए टू की पावर वन अपॉन थ्री, ये आ गया, तो हमें देखो नहीं पता है कि आखिर हम इसे सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। तो ऐसी चीजें जहां पे हमारा कैलकुलेशन हमारे बस में नहीं है, उन चीजों पे हम लोग क्या लगा देते हैं, लॉग, ठीक है। उन चीजों पे हम लोग क्या लगा लेते हैं, लॉग। ऐसा नहीं है, ये मैंने छोटा एग्जांपल दिया है, तुम कोई भी लिख सकते हो, कितना भी चाहो मल्टीप्लाई कर सकते हो, कितना भी चाहो तुम इसमें क्या कर सकते हो, डिवाइड भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्या है मेरा एक छोटा सा एग्जाम्पल कि हम लोग ऐसी जगह पे क्या लगाते हैं, लॉग। लेकिन जब तुम आगे पढ़ोगे, ठीक है, लॉग तुम्हारे केमिस्ट्री में बहुत यूज होता है। जैसे मान लो तुम लोग वैसे JEE कर रहे हो, neet कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ठीक है, लॉग हर जगह पे मिलता है। मतलब physics में भी आ जाता है कभी कभी, केमिस्ट्री में तो आता ही है, मैथ में तो फिक्स है, ठीक है। तो ये तो सभी के लिए है, मतलब ये टॉपिक किसके लिए है, सबके लिए, चाहे वो तुम neet कर रहे हो या फिर तुम क्या कर रहे हो, JEE कर रहे हो या कुछ भी करोगे, ठीक, बोर्ड कर रहे हो तो तुम्हें पता ही है कि वो तो आना ही आना है, ठीक है। तो लॉग क्या करेगा तुम्हारा, ये तुम्हारे ऐसे कैलकुलेशन में यूज होता है। लेकिन प्रॉब्लम होती है कि लॉग के जो आंसर होते हैं ना वो बिल्कुल एक्यूरेट नहीं होते, ठीक है। एक्यूरेट क्यों नहीं होते अभी तुम लोग को नहीं पता है, पर तुम लोगों ने जैसे practical लिखते हो ना, तो देखो practical के पीछे एक टेबल बनी होती है तुम्हारे पास, ठीक है। उस टेबल में जो इसके आंसर है ना बेटा, वो पॉइंट के चार प्लेसेस तक दिए गए हैं, ठीक है। और ऐसा हमेशा नहीं होता है कि वो आंसर एक्यूरेट दे दे, ये क्या बता देता है, एक अप्रोक्सीमेट आंसर बता देता है, ठीक है। इसीलिए बहुत सारे बोर्ड ने इसे क्या कर दिया है, अपने सिलेबस से हटा दिया गया है, लेकिन इसकी जो प्रॉपर्टीज है उसको नहीं हटाया गया है, ऐसे क्वेश्चंस को हटा दिया गया है। लेकिन केमिस्ट्री में अभी भी वो सॉल्व नहीं होता है, इसलिए हम लोगों को क्या करना पड़ता है, इसका यूज करना पड़ता है। तो मैथ में तुम्हारे सामने क्या लगवाई जाती है, इसकी प्रॉपर्टीज लगवाई जाती है, ठीक है। मैं ग्राफ व्राफ के बारे में बाद में बताऊंगा, जब तुम लोग इलेवेंथ में पहुंचोगे तब ग्राफ व्राफ सीखेंगे। अभी हम लोग क्या सीख रहे हैं कि लॉग आखिर लग कैसे जाता है, इसका यूज कैसे हो जाता है, ठीक है। तो देखो मैं सिंपली तुम लोग को एक चीज बताता हूं, तुम लोग को बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो लिखा है हमारे पास टू की power three equals to eight, ठीक है। हम सबको पता है टू की पावर थ्री कितना होता है, आठ के बराबर होता है। अब इसी चीज को इसी चीज को मैथमेटिक्स के अंदर हम लोग ऐसे करके लिखते हैं, लॉग कैसे लिखते हैं अच्छे से देखना। लॉग जो ये नंबर लिखा था, ठीक है, ये नंबर कहां लिख देते हैं, इस जगह पे। ये जो नंबर लिखा था इसको लिख देते हैं बेस में इक्वल्स टू पावर, ठीक है। कैसे लिखते हैं इसी चीज को, ये नंबर बेस में ये नंबर इक्वल्स टू ये नंबर। मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि अगर मान लो a की power x equals to n है तुम्हारे पास, तो इसे हम लोग कैसे लिखेंगे बेटा, ये नंबर, ये वाला नंबर यहां लिख देते हैं और ये किसके बराबर हो जाता है, x के बराबर हो जाता है, ठीक है। और ये दोनों चीजें मैथमेटिकल इक्विवेलेंट होती है, मतलब मैथमेटिक्स के अंदर ये दोनों चीजें आपस में कैसी चलती हैं, बराबर। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, मैथमेटिकल इक्वल, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, मैथमेटिकली इक्वल। और इसे पढ़ा कैसे जाता है बच्चों, इसे हम लोग पढ़ते हैं log eight to the base two। दिख रहा है ना, ये देखो लिखा है ना log eight, इसे हम लोग कैसे पढ़ते हैं, log eight। ये जो नीचे होता है ना ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, इसे हम लोग बोलते हैं इसका बेस। इसे क्या बोला जाता है, इसका बेस, ठीक है। तो ये याद रखना, इसे हम लोग क्या बोल देते हैं, इसका बेस। तो कैसे पढ़ा जाता है, log eight to the base two, ठीक है। इसको ऐसे करके लिखा जाता है। अब देखो कुछ इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस भी होती हैं, ठीक है, हमेशा ये नहीं होता है। रिस्ट्रिक्शंस क्या होती है, पहली देखो, कभी भी लॉग के यहां पे इस जगह पे जो भी यहां पे वैल्यू आएगी बेटा वो जीरो से बड़ी होती है, जो भी यहां पे वैल्यू आएगी वो क्या होती है बेटा, ऑलवेज जीरो से बड़ी होती है, ठीक है। दूसरा जो बेस होता है इसमें जो वैल्यू होती है वो भी जीरो से बड़ी होती है, पर साथ में बेस में वन नहीं होता है, ठीक है। अब कहोगे सर ऐसा क्यों है, तो देखो इसका रीजन मैं डिटेल में बाद में बताऊंगा तुम लोग को, ठीक है, क्योंकि देखो ये डिटेल में थ्योरी है, तो थ्योरी में तुम लोग को अभी इंटरेस्ट नहीं आएगा। जब तुम लोग लॉग लगाना सीख जाओगे ना, उसके बाद तुम्हें खुद ही पता चल जाता है कि ये चीज तो यहाँ पे कभी हो ही नहीं सकती, उन्हीं में ये आंसर छिपे होते हैं, ठीक है। तो अभी बस क्या याद रख लेना, इतना याद कर लो, इतना होता है, ठीक है। अभी क्या होता है, केवल होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, इन सब की चीजें मैं तुम्हें बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि अभी मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, अभी बस तुम्हें मैं ये सिखा रहा हूं कि ये एक चीज है जिसको हम लोग ऐसे करके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बस याद क्या रखना है बच्चों हम लोगों को एक चीज कि यहां पे इस जगह पे जो भी नंबर होगा वो जीरो से बड़ा होगा, ठीक है। जीरो से बड़ा कोई भी ले सकते हो, पॉइंट में, रूट में, बिना रूट का, डिवाइड में, सब चलेगा, पर निगेटिव नहीं होना चाहिए, ठीक है। कैसा नहीं हो सकता है, निगेटिव नहीं हो सकता है। सेम नीचे जो है ये भी जीरो से बड़ा होना चाहिए, लेकिन यहां पे कभी भी वन नहीं आ सकता है, ठीक है। ये बात की बात है, मैं बाद में तुम लोग को सिखाऊंगा, प्रॉपर क्लास में पूरा डिटेल में बताया जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी यहां पे मैं डिटेल में ज्यादा नहीं घुस रहा हूं, क्योंकि मैं पहले बोल चुका हूं थियोरेटिकल पार्ट है, थोड़ा सा बोरिंग हो जाता है, लेकिन जब Question तुम लगाने लगोगे ना, तुम्हें अपने आप ही पता चल जाता है कि ऐसा क्यों नहीं हो सकता है, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या सीखते हैं, छोटे छोटे से Question जिसके ऊपर ये हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो बिल्कुल छोटे से Question से स्टार्ट करते हैं हम लोग। मान लो तुम्हारे सामने मैंने ऐसे लिख के दिया है थ्री की पावर फोर। अब देखो थ्री की पावर फोर हम लोग को ऑलरेडी पता है, three nine twenty seven eighty one. तो इसी को अगर हम लोग लॉग में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, लॉग एटी वन बेस में थ्री इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, चार। जैसे मैंने अभी सिखाया है कि ये तुम्हारा इधर आ जाता है, ये इधर जाएगा और ये बेस में चला जाएगा, ठीक है। एक और लिख लेते हैं, फाइव की पावर थ्री, फाइव की पावर थ्री कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव होता है, ठीक है। अगर इसी को लॉग में लिखना है तो कैसे लिखा जाएगा बच्चों, लॉग एक सौ पच्चीस पांच और इधर कितना आ जाएगा अपने पास तीन, ठीक है। और देखो मैं पहले ही बोल चुका हूं, लॉग इलेवन ट्वेल्व दोनों मैथ केमिस्ट्री बिल्कुल फिक्स है, हर चैप्टर में आता है, कोई तुमसे थ्योरेटिकल नहीं पूछता है, थ्योरी की बात बाद में है, हमें लगाना आना चाहिए कि लगेगा कैसे, Question में कैसे सॉल्व करना, ठीक है। थ्योरेटिकल तो मैं बाद में तुम्हें सिखाई दूंगा, लेकिन याद रखना हर चैप्टर में, मतलब एक दो चैप्टर की बात नहीं कर रहा, कम से कम नहीं तो पंद्रह से बीस नियर अबाउट चैप्टर है जिसके अंदर ये यूज होगा। मिनिमम मिनिमम है, ठीक है, मिनिमम पंद्रह से बीस चैप्टर है जिसके अंदर क्या यूज होता है, लॉग, ठीक है। डायरेक्टली Question भी आता है, इनडायरेक्टली Question भी आता है, तो याद रखना ये मिनिमम कितने चैप्टर के लिए तुम्हारे पंद्रह से बीस चैप्टर में तुम्हें दिखेगा दिखेगा ही, ठीक है। जब पढ़ोगे तो मैं डिटेल में तुम्हें बताऊंगा कि इस चैप्टर में भी आता है, इस चैप्टर में भी आता है, ओके। तो देखो ये हो गया छोटा कि अगर ऐसे लिखे तो हम लोग लॉग में इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो मान लो हमारे पास ऐसे करके दिया, ठीक है, ये ऐसे करके दिया है और मैंने तुमसे बोल दिया है कि x की वैल्यू निकालो। क्या निकालने को बोला हम लोगों ने, फाइंड x, ठीक है। अब देखो सेम चीज को देखो, अगर ये वाला देखोगे, देखो इसको देखो, ये दिख रहा है, देखो बिल्कुल इसकी शकल इससे मैच कर दी, देखो बिल्कुल, तो हमें दिख रहा है कि आंसर कितना आने वाला है हमारे पास, देख लो उसको बिल्कुल क्लियर दिख रहा है कि आंसर कितना आएगा, इक्यासी। तो देखो कैसे आएगा, अब यहां से सीखो। अगर लॉग के बराबर में ऐसे लिखा है तो देखो तुम्हारा आंसर क्या आएगा, ये नंबर इक्वल्स टू इसकी पावर में ये वाला नंबर, क्या लिखते हैं, इसकी पावर में ये वाला नंबर, ठीक है। याद रखना जैसे ही लॉग हटेगा क्या आ जाएगा हमारे पास, इसकी पावर में ये वाला नंबर, यानी x की वैल्यू कितनी हो गई, थ्री की पावर में फोर। याद रखना हमेशा ये क्या होता है तुम्हारे सामने, जैसे ही लॉग हटेगा तो ये वैल्यू बराबर आएगी इसकी पावर में ये वाला नंबर, तो x की वैल्यू कितनी हो गई, x equals to three की पावर फोर, जिसे हम लोग क्या बोल देते हैं, इक्यासी, थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन इक्यासी, ठीक है। तो ये होता है लॉग को हटा के सॉल्व करने का तरीका, ठीक है। कोई भी Question हो, कोई भी, इधर साइड में निगेटिव आएगा, इधर निगेटिव आ सकता है, इधर निगेटिव नहीं आ सकता है, ओके। मान लो जैसे दूसरा एग्जांपल है अपने पास, log four x equals to power ले लेते हैं थ्री, तो सिंपली है, समझ में आ गया होगा तुमको। अब x equals to कितना आ जाएगा अपने पास, इसकी पावर में ये वाला नंबर, तो चार की पावर में तीन, तो चार की पावर में तीन कितना हो जाता है, चार सोलह सिक्सटी फोर, ठीक है। पावर सॉल्व करना तो आता ही है कि चार को तीन बार मल्टीप्लाई कर लोगे ये चीज आ जाएगा। बस होता क्या है, लॉग हटेगा तो इसकी पावर में ये वाला नंबर अपने आप आ जाएगा, ठीक है। तो चलो एक और कर लेते हैं। मान लो ये लिखा है अपने पास, ऐसे करके लिखा है। डरने की बात अभी भी नहीं है, ठीक है। अभी भी हम क्या करेंगे, इसकी पावर में ये वाला नंबर कुछ भी लिखा हो यहाँ पे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमारा तरीका वही रहेगा। टू की पावर में कितना आ जाएगा, फाइव। अब टू की पावर फाइव कितना होता है, दो चार आठ सोलह बत्तीस। अब ये दो उधर चला जाएगा तो कितना बच जाएगा बेटा, थर्टी टू प्लस टू, ठीक है। तो देखो अंदर कैसा भी लिखा, अभी पीछे मैंने क्या दिया था, छोटा सा नंबर, अब अंदर मैंने क्या कर दिया, चेंज कर दिया। तो अंदर तुम चेंज करते रहोगे, फर्क नहीं पड़ता है, तरीका वही है कि अगर ये है इसकी पावर में ये वाला नंबर इसके बराबर हो जाता है। एक और देख लेते हैं, ये लिखा है, ठीक है। तो अभी भी बिल्कुल सेम ही तरीका है, x plus one किसके बराबर आ जाएगा बेटा, थ्री की पावर में टू, तो x plus one equals to कितना आ गया, नाइन। तो x का आंसर कितना आ जाएगा अपने सामने, एट, ठीक है। x का आंसर कितना आ गया अपने सामने, एट। सिंपल है बिल्कुल, ठीक। तो देखो एक Question तुम्हारे सामने ये वाला क्लियर हो गया, एक ये हो गया। तो देखो तुम्हें बेसिक आइडिया मिल गया कि अगर ये लॉग ऐसे होगा तो हम लोग इसको ऐसे करके निकाल सकते हैं। बस मैंने क्या चीज बोला है कि जो भी यहां लिखा होगा ये निगेटिव नहीं आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर ये निगेटिव आ गया तो फिर लॉग फेल हो जाएगा, क्योंकि लॉग निगेटिव वैल्यूज के लिए नहीं बना होता है। लॉग ऑलवेज किसके लिए बनाया गया है, पॉजिटिव वैल्यूज के लिए बनाया गया है। तो इस बात को तुम्हें बहुत ध्यान में रखना है कि लॉग हमेशा किसके लिए बनता है, पॉजिटिव वैल्यूज के लिए, ठीक है। अब देखो तुम कहोगे कि सर ये तो आपने लॉग को हटाना सिखा लिया, लगाना सिखा लिया, लेकिन आखिर हम Question में कैसे अप्लाई करेंगे? तो देखो उसके लिए हमारे पास क्या होती है, प्रॉपर्टीज होती है, ठीक है। तो हमें क्या सीखना पड़ेगा, लॉग की थोड़ी बहुत प्रॉपर्टीज, जिससे हमें क्या मिलेगा, इसका एक बेसिक आइडिया। उससे पहले मैं इस वाली क्लास में तुम लोग को पहले लॉग की छोटी छोटी चीजें बता देता हूं, ठीक है, छोटी छोटी चीजें, ठीक। फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे, दो तीन चार Question डिस्कस करेंगे आइडिया लेने के लिए, ओवरऑल व्यू ले लेंगे कि ये चीज ऐसे एप्लीकेबल हो जाती है। जैसे देखो अभी क्या बताने जा रहा हूं मैं, देखो होता क्या है, हमारे पास जो मैथ है, ठीक है, उसमें लॉग के बेस दो फिक्स किए गए हैं, ठीक है। दो बेस होते हैं नॉर्मली जिन पे हम लोगों को मिलता है। एक बेस क्या हो जाता है बेटा हम लोग के पास टेन, और एक हो जाता है ई, ठीक है। एक क्या होता है टेन और एक होता है ई। ई एक फिक्स कांस्टेंट है, जैसे हम लोगों ने पाई देखा है ना, पाई थ्री पॉइंट वन फोर, वैसे ये होता है टू पॉइंट सेवन वन, ठीक है। लेकिन ये बात की बात है, अभी बस हम क्या सीखेंगे कि ये दो बेस होते हैं, मतलब या तो हमें लॉग दिखेगा ऐसे, ठीक है, तो ये लॉग ऐसे दिखता है हम लोगों को, ठीक। तो इसमें जो बेस है वो अलग अलग चैप्टर में अलग अलग है, ठीक है, टेन भी हो सकता है, ई भी हो सकता है, ठीक है, डिपेंड करता है। और कभी अगर ऐसे लिखा हो एल एन करके, तो इसका बेस फिक्स है, इसका बेस क्या होता है हमारे पास, ई। अगर एल एन दिख गया है तो ये पक्का पता चल गया है कि इसके बेस में ई लिखा है, मतलब इसी चीज को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, लॉग ई, ठीक है। इस केस में अलग अलग चैप्टर में अलग अलग चीजें लगती हैं, ठीक है, कि इस चैप्टर में ये होगा, इस वाले चैप्टर में ये होगा, ठीक है। तो देखो अभी मैं मान के चल रहा हूं, थोड़ी देर के लिए मान लेता हूं कि अभी बेस क्या चल रहा है, टेन वाला चल रहा है, ठीक है। अगर बेस टेन चल रहा है तो देखो हम लोग क्या कर सकते हैं, मान लो ये वैल्यू निकालनी है हम लोगों को टेन, याद रखना ये केवल बेस टेन के लिए होती है, ठीक है। ये मान लो ये वैल्यू तुम्हें निकालनी है, ठीक है। पहली चीज जो देखो मैंने दो अलग करके लिखे, दो अलग करके लिखे, इसका भी रीजन है, ठीक है। रीजन क्या है देखो अच्छे से, जो लॉग वन है वो किसी भी बेस पे, ठीक है, not necessary कि बेस टेन हो, किसी भी बेस पे इसका आंसर जीरो है। लॉग टेन का आंसर कितना, लॉग वन का आंसर कितना चलता है, जीरो, किसी भी बेस पर, ठीक है, एनी बेस। तो ये याद रखना कि कोई भी बेस हो जाए हमें फर्क नहीं पड़ता है, लॉग वन का आंसर तो ऑलवेज जीरो आएगा, कोई भी बेस हो, ठीक है। बेस से हमें फर्क नहीं पड़ता है, बस कैसा होना चाहिए, जीरो से बड़ा और वन नहीं होना चाहिए। लॉग वन का आंसर ऑलवेज कितना चलता है, जीरो, ठीक है। अगर ये दोनों सेम हो जाए, ठीक है, ये दोनों सेम हो जाए, सेम होते ही इसका आंसर वन होता है, ठीक है। तो यहां पे भी याद रखना, अगर यहां पे ये दोनों नंबर सेम हो जाए तो इसका आंसर कितना हो जाता है हमारे पास, वन। ये छोटी छोटी बातें हैं, ठीक है, कि अगर ये दोनों नंबर सेम है तो इसका आंसर कितना हो जाता है, वन। अगर यहां पे ये तुम्हारे पास क्या लिखा है, वन, किसी भी बेस पे, तो इसका आंसर ऑलवेज कितना हो जाता है, जीरो, ठीक है। समझ में आ गया, लॉग वन ऑलवेज जीरो है, सेम हो गए दोनों बेस और ये, तो इसका आंसर कितना हो जाता है हमारे सामने, वन, बरोबर है। अब देखो आगे, मान लो ऐसे लिखा है लॉग टेन बेस में और यहां पे क्या लिखा है, हंड्रेड, तो इस केस का आंसर क्या होता है, यहां पे जितने जीरो लिखे हैं वही तुम्हारा आंसर है। अभी देखो यहां पे कितने जीरो लिखे हैं, एक दो, तो इसका आंसर कितना हो गया, यहां पे देखो कितने जीरो लिखे, लेकिन ये बेस टेन पे ही होता है, ठीक है। ये किस पे होता है? केवल और केवल बेस टेन पे। बेस टेन के अलावा ये कहीं नहीं लगेगा, ठीक है। ये वाला, ये जो हिस्सा है वो बेस टेन के अलावा कहीं नहीं लगेगा। ये दोनों बेस टेन क्या सभी बेस पे लगते हैं, ठीक है। तो देखो अगर ये बेस टेन है तो यहां पे जितने जीरो है वही मेरा आंसर है, एक दो तीन चार पांच, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा बेटा? पांच, ठीक है। अब जैसे मान लो ये एक और कर लेते हैं छोटा सा Question, लॉग टेन, मान लो ये लिखा है एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, कितने भी लगा लो, बेस टेन दिख रहा है, आंसर क्या है हमारे पास? जितने जीरो ऊपर लिखे तो काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस आ गए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ठीक है, दस जीरो तो दस आंसर हो गया तुम्हारे सामने, ठीक है। तो देखो ये छोटी सी बात समझ में आ गई। तो अब हम क्या करते हैं, इस वाले लेक्चर में इतना ही सीखते हैं। लॉग जो मैंने बताया है ये छोटी बात है, चारों चीजें याद रखना, ठीक है, कि अगर बेस टेन है तो जीरो काउंट कर लेते हैं, लॉग वन हमेशा जीरो है, लॉग सेम हो जाए दोनों अंदर तो कितना आंसर हो जाता है वन। कैसे हटाते मैंने सिखा दिया है। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या सीखेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज के फिर थोड़े से Question लगाएंगे और उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है।